हे हेलो, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं रंजन। पाइथन की प्लेलिस्ट की चौथी वीडियो है ये। अगर आपने तीन वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट पे जाएं और तीन वीडियो देखें, ये आपको तभी ज़्यादा अच्छा समझ आएगा। चलो स्टार्ट करते हैं आज का। तो सबसे पहले आज हम करेंगे एस्केप कैरेक्टर्स। तो मैंने आपको लास्ट क्लास में डेटा टाइप्स पढ़ाए थे, तो उसमें एक टाइप रह गया था जिसको कहते हैं बूलियन। तो बूलियन में हमारे आते हैं ट्रू और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स। और याद रखिए जब भी आपको ट्रू और फॉल्स लिखने हैं तो टी कैपिटल और एफ कैपिटल होना चाहिए। अब इनको कैसे लिखते हैं, जैसे हमने ए में डाल दी वैल्यू ट्रू, तो अब मैं प्रिंट ए कराऊंगा तो ट्रू आएगा। बट यहाँ पे ट्रू एक स्ट्रिंग नहीं है, यहाँ पे ट्रू एक कीवर्ड है जो हमने ए में डाल दिया है। और हम यहाँ पे ए में चेक करेंगे तो यहाँ पे लिखा आएगा बूल, मतलब बूलियन। ऐसी फॉल्स के लिए होगा तो वो भी उसका बूलियन ही होगा। ट्रू और फॉल्स का एफ कैपिटल रखना है, ये हमारा आगे बहुत यूज होगा। तो सब आज एस्केप कैरेक्टर्स, एस्केप कैरेक्टर्स में ये होते हैं और भी होते हैं, जो मेनली यूज होते हैं वो हमारे ये होते हैं। अब ये अब काफी लोगों को कंफ्यूज होता होगा इन, इन दोनों स्लैश में, तो मैं बता दूं ये वाला जो स्लैश होता है ये फॉरवर्ड स्लैश होता है और ये वाला बैकवर्ड। तो ये होता है बैकवर्ड और ये होता है फॉरवर्ड। तो यहाँ पे हमें जो सारे एस्केप कैरेक्टर्स हैं वो हमें बैक स्लैश में यूज करना है। जो हम बचपन से यूज करते आ रहे हैं स्लैश लगाने के लिए वो हम करते हैं फॉरवर्ड स्लैश। तो यहाँ पे हमारा यूज होगा बैक स्लैश। अब ये जो हमारा पहला बैक स्लैश है, अब जैसे हमें कुछ प्रिंट करवाना है, जैसे हमें करवाना है, अब जैसे हमारे यहाँ पे स्ट्रिंग है, ये स्ट्रिंग है, बट हमें यहाँ पे बीच में ये वाला चाहिए, तो ये क्या करेगा पाइथन बाय डिफॉल्ट यहीं से यहीं स्ट्रिंग गिनेगा। क्यों? क्योंकि इसका सिंगल ये वाला इन्वर्टेड कॉमा यहाँ पे खत्म हो गया, तो ये इसको इग्नोर करेगा और एरर आ जाएगी। अब हमें अगर बीच में सिंगल ये भी लाना है, हम, हम चाहते हैं कि ये स्ट्रिंग यहाँ तक पूरी हो, तो इसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक एस्केप करेक्टर लगा देंगे। अब ये पूरा प्रिंट होगा और हमारा अपोस्ट्रोफी एस भी आएगा। इसका एक तरीका ये है, दूसरा तरीका है हम यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा लगा देंगे। अब हम इसको बैकस्लैश को हटा भी देंगे तो भी गिनेगा। तो ये और इन चीजों के लिए काफी यूजफुल होता है, जैसे हमें बीच में चाहिए। अब हमें यहाँ पे हमें जैसे कि ये चाहिए, हमें बैकस्लैश चाहिए। अब क्या करता है ये जो बैकस्लैश होता है ये कैसे काम करता है, इसके आगे आने वाला जो टर्म होता है वो उसको इग्नोर कर देता है। तो जैसे हमने इसके आगे ऐसे करके एस लगाया तो ये इस वाले सिंगल इन्वर्टेड कॉमा को इग्नोर मार देगा, इसीलिए हमारा ये प्रिंट हो जाएगा। नहीं तो इसको अगर इग्नोर नहीं मारेगा तो हमारा ये स्ट्रिंग ले लेगा, तो इसे इग्नोर मार के एज इट इज प्रिंट कर देगा। अब हमें ये भी चाहिए, जो हमें बैक स्लैश है ये भी हमें प्रिंट में चाहिए, तो हम यहाँ पे एक और बैक स्लैश लगा देंगे, तो अब हमारा एक प्रिंट में आ जाएगा और एक रह जाएगा, क्योंकि एक उसने इग्नोर कर दिया है, इस वाले ने इसको इग्नोर कर दिया। अगर मैं एक और लगाऊंगा तो अब दो आ जाएंगे। अब दो नहीं आए क्योंकि इसने पहले वाले ने दूसरे वाले को सप्रेस कर दिया, दूसरे वाले ने तीसरे वाले को सप्रेस कर दिया, तो एक ही आएगा पहले वाला। डबल स्लैश बता दिया मैंने कि उसको बैक स्लैश को प्रिंट लाना तो ये करते हैं। अब ये है बैक स्लैश एन। अब मैं आपको एक चीज बताता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे प्रिंट लिखता हूँ और अगली लाइन में लिखता हूँ प्रिंट, तो ये दोनों अलग-अलग लाइन में आते हैं। अब कभी ध्यान दिया है कि ये यहाँ पे लिखने के बाद ये अगली लाइन में कैसे गया? तो ये अगली लाइन में कैसे गया, इसके लिए हमारे पास यूज होता है यहाँ पे जो बाय डिफॉल्ट जो यहाँ पे होता है वो ये होता है। अगर इसमें अगली लाइन में जाने के लिए यहाँ पे ये होता है जो ये बाय डिफॉल्ट लेता है, मतलब अगर मैं इसको लगाऊं नहीं लगाऊं एक ही बात है। बट हम क्या करेंगे, इसमें बाय डिफॉल्ट बैक स्लैश एन होता है, मैं यहाँ पे बैक स्लैश एन की जगह स्पेस दे दूंगा, तो अब मैं इसको प्रिंट कराऊंगा तो ये सेम लाइन में आएगा। तो अब हम, हमें कभी भी अगर जरूरत पड़े कि हमें एक ही लाइन में दोनों स्टेटमेंट प्रिंट करानी है और आगे जितने भी हो, तो हमें उसके ऐसे एंड इक्वल टू स्पेस लगाना पड़ेगा, क्योंकि बाय डिफॉल्ट ये ये लेता है, तो ये अगली लाइन में जाता है। अगर यहाँ पे हम एक और एन मार देंगे तो ये दो लाइन में जाएगा। अब ये slash T back slash T ये हमें एक स्पेस दे देता है, टैब का स्पेस दे देता है। स्लैश आर ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है बट इतना भी मुश्किल नहीं है। इसे हम वैसे कहते हैं कैरेज रिटर्न। कैरेज रिटर्न इसका क्या काम है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे लगाया, अब मैंने यहाँ पे लगाया पाइथन। अब ये क्या करेगा, इसके बाद जहां पे भी स्लैश आर के बाद जितना भी टर्म होगा ये टर्म उठ के एकदम आगे फ्रंट में चला जाएगा, और फ्रंट में कहाँ तक जाएगा, जितनी इसकी लेंथ है। अब पाइथन की लेंथ कितनी है यहाँ पे, P Y T H O N, ये सिक्स लेटर का है, तो ये क्या करेगा, यहाँ पे सिक्स लेटर रिप्लेस कर देगा, तो ये पूरा रंजन रिप्लेस कर देगा और यहाँ पे लिख देगा पाइथन शर्मा। तो ये काम है, कहाँ पे बिजनेस यूज केस में कब यूज होगा पता नहीं, बट आना चाहिए क्योंकि ये कभी भी यूज हो सकता है। तो एस्केप कैरेक्टर्स हमारे हो गए हैं।
अब आते हैं अरिथमेटिक Operators. अब आते हैं Operators इन पाइथन। तो पाइथन में काफी टाइप के Operators होते हैं, arithmetic, assignment, comparison, logical, identity, membership, bitwise. तो अरिथमेटिक में आपको पता ही है, प्लस माइनस, डिवाइड, मल्टीप्लाई। अब जो यहाँ पे ये होता है इसको हम कहते हैं मॉड्यूलस। ये मॉड्यूलस होता है एज ए रिमाइंडर काम, काम करता है। जैसे हमने किसी को डिवाइड किया तो उसमें कितना रिमाइंडर बचेगा, ये हमें ऑड इवन चेक करने वाले एग्जाम्पल में बहुत यूज होगा। और ये होता है डबल स्टार, इसका मतलब डबल मल्टीप्लाई, मतलब इसकी पावर। अगर हमें लिखना है टू की पावर टू तो हम लिखेंगे टू मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई टू। मैं दिखा देता हूँ, ये काफी यूज हो सकता है। जैसे टू मल्टीप्लाई टू, अब इसका आंसर क्या आएगा, फोर। तो जैसे फोर मल्टीप्लाई फोर, फोर का फोर मल्टीप्लाई फोर सिक्सटीन है, बट मैं चाहता हूँ इसकी फोर की पावर फोर हो जाए तो टू फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। तो ये पावर का काम करता है। ये डबल स्लैश होता है डिवाइड के लिए, बट ये डेसिमल इग्नोर कर देता है। अब जैसे हमारे पास ये नंबर है और हम इसे डिवाइड करना चाहते हैं तो हमें ये डेसिमल में देगा, बट हम चाहते हैं डेसिमल में ना आए, सिर्फ हमारे पास इंटीजर में आए, तो हम इसमें एक और स्लैश लगा देंगे तो ये इंटीजर में आएगा, इसका डेसिमल नहीं काउंट होगा। अब logical operator, sorry assignment operators. Assignment operator value assign करने के काम आते हैं। तो अब मैं ये सारे एक एक करके बताऊंगा तो बोर हो जाओगे, तो ये खुद ट्राई करना। जैसे इक्वल टू होता है कि उसको वैल्यू असाइन कर देता है, जैसे ए इक्वल टू फाइव, तो अब ए की वैल्यू कितनी हो जाती है, फाइव हो जाती है। तो ये सारे वैल्यू असाइन करने के काम आते हैं। तो हम जो comparison operator, logical operator, identity operator, membership operator, bitwise operator, ये हम अगली स्लाइड में करेंगे, क्योंकि इन सब के लिए Conditional Statements में यूज आने वाले Operators हैं ये। तो अब आगे चलते हैं। तो सबसे पहला फंक्शन है लेंथ। तो मैं आपको लेंथ फंक्शन के बारे में बता दूं, ये किसी भी, किसी भी डेटा टाइप की लेंथ बताता है। अब जैसे हमारे पास लिस्ट है, यहाँ पे लिस्ट में वन टू थ्री फोर है। अब हम जैसे लेंथ देखते हैं, लेंथ ऑफ लिस्ट देख रहे हैं हम, तो यहाँ पे फोर आएगी। हम स्ट्रिंग की भी चेक कर सकते हैं, जैसे आर एक स्ट्रिंग है जिसमें उसमें रंजन है, और हम इसमें चेक करते हैं लेंथ ऑफ आर, तो ये हमें बता देगा सिक्स है। अब आगे आता है indentation. Indentation यहाँ पे बहुत यूज होता है, जितने भी Loops हैं इन सब में indentation यूज होता है। अब हमारे पास indentation मतलब क्या होता है? Indentation मतलब है यहाँ पे ये जो बॉक्स है और ये जो कर्सर है, इससे एक टैब का स्पेस लेना है, इसे हम indentation कहते हैं। अब डिपेंड करता है कहाँ पे आपको कितना स्पेस लेना है, तो हमेशा टैब का ही यूज करना है आपको। अब जैसे कि ये आपको बस इतना याद रखना है अभी यहाँ पे कि ये जो एक टैब का स्पेस है ये एक indentation है। अभी मैं अगले पे जाऊंगा, ये दो indentation है। तो डिपेंड करता है कि ऊपर जो लूप खत्म हो रहा है वो कहाँ शुरू हो रहा है, वो कहाँ से हो रहा है, तो उतनी indentation आती है। तो आपको ये अभी Conditional Statement और फॉर और वाइल लूप में indentation का समझ आएगा। तो सबसे पहले आती है Conditional Statement. अब Conditional Statement क्या होती है? अब रियल लाइफ में भी हमारे पास हमेशा कंडीशंस होती हैं, जैसे अगर ये हुआ तो फिर ये होगा। अब जैसे हमारे ऑफिस में ही होता है कि अगर आज बॉस आया तो मैं टाइम से ही निकलूंगा, अगर बॉस नहीं आया तो मैं आज जल्दी निकल जाऊंगा। तो ये एक कंडीशन है, यदि बॉस आया तो मैं टाइम से जाऊंगा, अगर नहीं आया तो मैं जल्दी निकल जाऊंगा। तो यहाँ पे भी इसी तरीके से होता है कि अगर एक कंडीशन ट्रू, अगर मतलब बॉस आया, तो मैं आपको यहीं पे एक बॉस का एग्जांपल ही लेके चलते हैं। तो जैसे बॉस की वैल्यू मैंने ले ली प्रेजेंट, आज वो आया, तो हम यहाँ पे चेक करेंगे if boss equal to equal to present. अब क्या है, जैसे यहाँ पे कंडीशन हमारी हो जाएगी खत्म, उसके बाद हम कॉलन लगा देंगे। ये कॉलन हमेशा याद रखना है। अब जैसे हम कॉलन के बाद एंटर मारेंगे तो पाइथन के जितने भी आईडी है उनमें डिफॉल्ट फंक्शनैलिटी डाली गई है कि वो कॉलन के बाद जैसी अगली लाइन में आएगा तो वो indentation अपने आप ले लेगा। बट अगर हम यहाँ पे ऐसे बैक स्पेस मार देंगे तो हमारा कोड नहीं चलेगा। तो हमें याद रखना है जब भी हमारा कॉलन आया उसके बाद हम जब बैक एंटर मार रहे हैं तो उसके बाद वो हमारा indentation लेना चाहिए। तो अब यहाँ पे हम प्रिंट करेंगे बॉस प्रेजेंट है तो हम टाइम से जाएंगे, जल्दी नहीं जाएंगे। अब अगली लाइन में एंटर, एंटर मारेंगे, वो फिर भी indentation लेगा क्योंकि वो उसको लगेगा यहीं पे चलना है, बट हम इसमें नहीं जा रहे। अब हमने बाहर आ गए इस लूप से, हम आ गए एल्स। अगर वो नहीं आया तो मैं करूंगा print I will go home early. अब यहाँ पे मैंने बॉस की वैल्यू क्या डाल दी है, प्रेजेंट डाल रखी है, ऊपर हार्ड कोड कर रखी है। तो इसीलिए क्या हो रहा है, वो यहाँ पे आया है if boss equal to present, boss present है तो यहाँ पे भी बॉस प्रेजेंट है तो वो इस वाले लूप में चला जाएगा, प्रिंट गो बाय टाइम। अब जैसे हम कंडीशन लेते हैं अपनी लाइफ में, यदि बॉस आया तो मैं टाइम से जाऊंगा, तो फिर एल्स वाला तो आएगा ही नहीं ना कि वो नहीं आया। अगर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एब्सेंट, तो अब क्या होगा, वो सबसे पहले यहाँ पे आएगा, बॉस की वैल्यू देखेगा अगर प्रेजेंट है, और वो कंपेयर करेगा यहाँ पे, यहाँ तो बॉस की वैल्यू एब्सेंट है, तो मतलब मुझे इस इफ के अंदर जाना ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एक स्पेस indentation लगा हुआ है। तो इस indentation का मतलब होता है इसके अंदर जाना है या नहीं जाना है। वो देखेगा नहीं मेरे को यहाँ पे नहीं जाना है, बॉस की वैल्यू तो एब्सेंट है, तो मुझे अगला देखना है, तो मतलब इफ नहीं देखना मुझे एल्स देखना है, तो वो एल्स देखेगा तो वो इसके अंदर चला जाएगा। अब मैं चलाऊंगा तो वो जाएगा I will go home early. तो ये होता है IFelse. अब अब हम यहाँ ले लेते हैं एक और एग्जांपल, जैसे हमने एज ले ली, एज हम हार्ड कोड कर लेते हैं, हम यूजर से भी डलवा सकते हैं इनपुट वाले मेथड से, बट, uh, सीखने के लिए थोड़ा जल्दी करते हैं। If age less than 18, if age greater than 18 you can vote. हमने ये लगा दिया। हम यहाँ पे चाहते तो एल्स लगा सकते हैं कि else you can not vote, but हम एक और कंडीशन देना चाहते हैं ताकि हम एल्स इफ यूज करना सीखें। तो else if age equal to equal to 17, अगर उसकी एज 17 है तो हम उसको प्रिंट करा दें you need to wait for 1 year to vote. अगर वो 17 से भी छोटा है, हम एक और कंडीशन दे देते हैं, 16 है तो हम यहाँ पे प्रिंट करा लेते हैं you need to wait for 2 year. अब यहाँ पे हम लास्ट कंडीशन ले लेते हैं जिससे हमारा लूप बाहर आ जाए, उसमें हम कोई कंडीशन नहीं देंगे क्योंकि हमारा एल्स होगा। Print you can not vote. अब हमने यहाँ पे 18 दे रखी है, तो 18 से बड़ा नहीं है इसीलिए यू कैन नॉट वोट वो लास्ट में आ गया। अब हम यहाँ पे इक्वल टू दे देते हैं। अब ये एज 18 है तो ये कह रहा है यू कैन वोट। अब हम यहाँ पे डालते हैं 10 तो ये आएगा यू कैन नॉट वोट। अब वो इसमें चेक करा, इसमें नहीं आया क्योंकि ये indentation है, यहाँ से इसमें नहीं गया। फिर उसने ये कंडीशन चेक करी, ये भी नहीं है, 17 भी नहीं है, तो वो इसने यहाँ पे भी नहीं गया। उसने यहाँ पे चेक करा इफ, तो वो इस कंडीशन में देखा, इसमें भी नहीं जाएगा वो। फिर उसने देखा मैं 16 का भी नहीं है बंदा, बंदा तो 10 का है, बहुत नीचे, तो मतलब यू कैन नॉट वोट। अब यहाँ पे जैसे हम 16 देंगे तो ये लिखाएगा you have to wait for 2 years. तो हमारा ये ऐसे IFelse चलता है, तो हम ये कितना भी लंबा चला सकते हैं। अब हमारा IFelse हो गया, एल्स इफ हो गया। अब हमारा आता है एक रेंज फंक्शन। रेंज हमें एक, एक रेंज देता है। जैसे अब बताता हूँ एग्जांपल, जैसे हमने एक रेंज फंक्शन लिया, इसमें हम लेते हैं 1 टू 10, तो अब इसका ये हम कहीं भी इसको कॉल कर सकते हैं। रेंज 1 टू 10 मतलब ये रेंज 1 से 10 तक जाएगी। अब हमें इसे लिस्ट में यूज कर सकते हैं, जैसे list equal to range of 1 to 10। अब हमें इसे एक फंक्शन, एक नए वेरिएबल में बना लेते हैं। अब हम जब ए की वैल्यू प्रिंट कराएंगे, कभी कभी दिक्कत हो जाती है।
अब हम इसे एक नई लिस्ट में बुलाएंगे, इक्वल टू लिस्ट। अब हमें यहाँ पे देखना है हुआ क्या है। यहाँ पे ए हमारी लिस्ट आ जाएगी वन टू नाइन, तो हमेशा जीरो से चलती है रेंज भी, हर चीज यहाँ पे जीरो से चलती है। तो यहाँ पे क्या है, लिस्ट है, लिस्ट हमने एक फंक्शन यूज किया है, तो इसके अंदर जो भी होगा ये उसे लिस्ट में डाल देगा। अब इसके अंदर क्या है, रेंज इक्वल रेंज वन से लेके टेन तक चलेगी। तो हमें एक रेंज में एक चीज याद करनी है जो रेंज के फंक्शन में डलती है, तीन चीज, स्टार्ट, स्टॉप, स्टेप। स्टार्ट मतलब आपको कहाँ से चलाना है, और स्टॉप मतलब कहाँ पे रोकना है, और स्टेप मतलब कितने का स्टेप लेना है। तो बाय डिफॉल्ट रेंज फंक्शन में वन यूज होता है, मतलब एक एक का स्टेप लेगा। अब यहाँ पे अगर हम वन टू टेन में टू का स्टेप लेते हैं तो यहाँ पे जो काउंटिंग में एक एक का गैप आ जाएगा। तो वन के बाद थ्री चला, फाइव चला, सेवन। तो ऐसे अगर यहाँ पे कोई बड़ा नंबर लेते हैं और यहाँ पे हम दस दस का गैप लेते हैं तो हमारा इस तरीके से आ जाएगा। ये याद रखना, ये स्टार्ट है, ये स्टॉप है और ये स्टेप है। अब हमारा इफ एल्स एल्स इफ हो गया है, तो अब ये थोड़े से कंपैरिजन कंडीशनल कैसे चेक करते हैं, ये हमने डबल इक्वल टू देख लिया है कि इफ कंडीशन कैसे बराबर होती है तो फिर उस लूप में जाएगा। अब यहाँ पे हम एंड और और नॉट भी यूज करना सीख लेते हैं। अब जैसे यहाँ पे हमने एक एज वेरिएबल लिया था equal to eighteen and sex equal to male check कर लेते हैं। अब यहाँ पे जैसे हमने कर लिया if age equal to equal to eighteen and sex equal to print you are eighteen and male। अब यहाँ पे हमने ये दोनों कंडीशन लगाई और एंड लगाया तो ये चल गया। एंड में दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। अब मैं यहाँ पे मैं एंड में यहाँ पे मैं नाइनटीन कर देता हूँ और इसको चलाता हूँ तो ये नहीं चलेगी क्योंकि दोनों कंडीशन ट्रू नहीं हुई है। अब यहाँ पे मैं और चलाता हूँ तो चल जाएगी, या तो वो एज ट्रू होनी चाहिए या तो फिर सेक्स मेल ट्रू होना चाहिए। तो यहाँ पे ये ट्रू हो जाएगा क्योंकि एज सेक्स ही आ रहा है मेल, तो यहाँ पे ये हो जाएगा। तो ये दोनों कंडीशन अब यहाँ पे एंड और ऑन समझ आ गया। अब यहाँ पे हम मेंबरशिप ऑपरेटर देख लेते हैं, membership operator in and not in. तो जैसे हमारे पास एक लिस्ट है वन टू थ्री फोर, अब हमें चेक करना है if five is in list, क्या फाइव लिस्ट में है, इज नहीं आएगा, 5 इन लिस्ट, देन चेक करेंगे हम print yes it is has, else print it does not have. अब यहाँ पे इसने चेक करा कि 5 लिस्ट में है, तो इन सिंपल ऑपरेटर है अपने सिंपल लैंग्वेज जैसी कि 5 इन लिस्ट में है, उसने कहा देखा गया, इन मतलब होता है कि इसमें चेक करेगा, जो आने वाले इन के बाद जो लिखा है उसमें चेक करेगा ये वाला वेरिएबल। तो अगर होता जैसे हम यहाँ पे करते हैं 4 तो आ जाएगा यस इट हैज। तो ऐसे ही यहाँ पे होता है नॉट इन, अगर हम यहाँ पे नॉट इन करेंगे ये आता है नॉट इन में, तो फॉर नॉट इन लिस्ट तो प्रिंट इट हैज करेगा, अदरवाइज इट डज नॉट हैज। तो हम यहाँ पे लिखेंगे इट डज नॉट, क्योंकि ये नॉट इन का चेक कर रहा है, क्या 4 नॉट इन लिस्ट में है, तो हमने कहा यस ये it does not, it does have. अब यहाँ पे 4 लिस्ट में नहीं है तो वो इसमें जाएगा। इन और नॉट इन बस एक दूसरे के अपोजिट है। ये बिट वाइज ऑपरेटर इसी वाइज काम करते हैं, जैसे एंड और काम करते हैं, ये सारे वैसे ही हैं। अब इसके बाद आते हैं Loops. Loops दो टाइप के होते हैं यहाँ पे, फॉर और वाइल। अब हमारे पास फॉर लूप है। फॉर लूप में हम इसका फॉर लूप का सिंटेक्स होता है, फॉर के आगे एक डमी वेरिएबल आता है, कुछ भी ए ले लेंगे, बी ले लेंगे, सी ले लेंगे, तो हम यहाँ पे डमी लेते हैं ताकि याद रहे डमी वेरिएबल है, इसका कोई वो नहीं है, इसका यहाँ पे कोई किसी किसी यूज नहीं है, बस एक ऐसे डमी यूज करेंगे, इसको हम एक जोकर बना के चलेंगे कि जैसा हम इसको बोलेंगे ये वैसा चलेगा, तो हमारे लिए काम करेगा ये। तो फॉर डमी, अब इसको कहाँ तक चलाना है इसको डिफाइन करेगा रेंज फंक्शन। यहाँ पे हम कुछ भी ले सकते हैं, अभी हम रेंज लेके चलते हैं, एक रेंज देते हैं, हमें इसे कितनी बार चलाना है, हम जैसे कहते हैं तेरे को 10 बार चलना है। अब फॉर लूप में याद रखना है हमेशा कॉलम आएगा, कॉलन आएगा, जैसे इफ एल्स में कॉलन आता था इसमें भी कॉलन आएगा। और एक और चीज याद रखनी है, जब भी कॉलन आएगा तो उसके अगले स्टेप में हमेशा indentation होगी ही। तो अभी हमने दो चीजें कर ली जिसमें indentation होती है, इफ एल्स, और ये थर्ड चीज है जिसको फॉर है, फॉर में भी indentation होगी। अब हमें क्या करना है, हमें डमी को यहाँ पे प्रिंट कराना है, तो हम यहाँ पे प्रिंट कराएंगे डमी को। तो हमारे यहाँ पे जो डमी है वो एक वेरिएबल है, तो हमने एक वेरिएबल को बोला कि तेरे को 10 तक चलना है, रेंज दे दी कि तेरे को 10 तक चलना है। अब हमने उसको कहा कि चल, यहाँ पे हमने उसे चलना शुरू करा दिया। तो यहाँ पे इसने डमी की वैल्यू क्या हुई, पहले आई 0, तो यहाँ पे 0 आ गया। अब यहाँ पे फिर आई 1, फिर आई 2, फिर आई 3 4 5 6 7 8 9। तो ये हमेशा माइनस एक कम पे चलता है। तो अब जैसे हम ऐसे भी कर सकते हैं और हम ये भी यूज कर सकते हैं यहाँ पे for dummy in range 100 to 125। अब यहाँ पे हम करा सकते हैं प्रिंट डमी, यहाँ पे ये जीरो से चला था, यहाँ पे ये जीरो से नहीं चलेगा, यहाँ पे ये हंड्रेड से चलेगा। तो हम इस तरीके से भी उसको यूज कर सकते हैं। यहाँ पे हम गैप भी दे सकते हैं, जैसे हम चाहते हैं दो दो का गैप ले, तो ये इस तरीके से चलेगा। तो जैसे रेंज फंक्शन है स्टार्ट स्टॉप स्टेप, तो यहाँ पे ये अभी जो इस डमी में जो पहली वैल्यू गई वो गई हंड्रेड, फिर गई हंड्रेड टू, ऐसे करके यहाँ पे प्रिंट होती गई। तो ये फॉर फंक्शन, फॉर को हम, फॉर हमेशा हमेशा हमारा जरूरत होता है जब भी हमें कोई काम बहुत जल्दी कराना है, लूप से कराना है। अब हमें खुद करना पड़ता है, यहाँ पे हमें बार बार लिखना पड़ता है print zero, print one, print two, print three, और जैसे यहाँ पे हमें हर बार लिखना पड़ता है, इतनी बार प्रिंट लिखना पड़ता है। अब हमें, हम इसे कितनी भी नंबर तक चला सकते हैं, तो हमारे लिए काम आसान हो जाता है। तो फॉर हमेशा उन चीजों में जरूरत होता है जब हमें कोई काम रिपीटेडली कराना है। अब जैसे एक चीज और बताते हैं, अब जैसे मेरे पास ये स्ट्रिंग है, अब मैं चाहता हूं इसका एक एक अल्फाबेट मुझे अलग आए, तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, फॉर डमी इन ए, हम ए पे लूप चलाएंगे। तो हमें जैसे पता है कि ए बी पूरा एक सिंटेक्स सपोर्ट, ए हमारा इंडेक्स सपोर्ट करता है, तो मतलब ए में जीरो पे आर है, वन पे ए है, टू पे एन है। तो हम यहाँ पे इसको इस तरीके से कराएंगे तो यहाँ पे हमारा एक एक अल्फाबेट अलग हो जाएगा। आर प्रिंट हुआ पहले, जो डमी में ए का फर्स्ट एलिमेंट गया, फिर डमी में ए का सेकंड एलिमेंट गया जो कि इंडेक्सिंग के हिसाब से वन है, जीरो गया वन गया, तो वो इस तरीके से प्रिंट हो जाएगा। अब कितनी भी बड़ी स्ट्रिंग होगी तो ये इस तरीके से प्रिंट हो जाएगा। तो हमारे यहाँ पे फॉर लूप इन काम आता है, और हमें रेंज फंक्शन यूज करके हम लिस्ट भी यूज कर सकते हैं। हम जैसे हमने मैंने अभी यहाँ पे स्ट्रिंग करी है तो हम यहाँ पे लिस्ट भी यूज कर सकते हैं, टूपल भी कर सकते हैं, सेट भी कर सकते हैं, डिक्शनरी भी कर सकते हैं। फॉर डमी, डमी की जगह हम कुछ भी ले सकते हैं, तो ये ना कंफ्यूज हो कि हमें सिर्फ डमी ही लेना है, हम डमी वेरिएबल की जगह कुछ भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे हम ले लें लिस्ट, मैं यहाँ पे डमी वेरिएबल प्रिंट करा लूंगा, ये प्रिंट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं डमी वेरिएबल से डमी से कंफ्यूज नहीं होना, हम कुछ भी कोई भी वेरिएबल ले सकते हैं। मैं यहाँ पे ए ले लेता हूँ, आउटपुट हमेशा वही आएगा। अब यहाँ पे आता है हमारा वाइल। तो फॉर समझ आ गया, फॉर हमेशा उस काम आएगा जब भी हमें कोई भी काम रिपीटेडली कराना है, तो हम एक लूप चला देंगे कि ये चलते रहे, और एक उसमें हमें वेरिएबल लेना होता है। हम इस वेरिएबल को इनिश-, एक तरीके से इनिशिएटर कहते हैं कि ये एक इनिशिएट इटरेटिवली चलता रहता है। तो यहाँ से आइडेंटिफायर भी ज्यादातर हर लोग इसको फॉर आई लेके चलते हैं।
सॉरी आई आएगा, इसे आई लेके चलते हैं, आई ऐसे आइडेंटिफायर, इटरेटर, कुछ भी लेके चल सकते हैं यहाँ पे, कोई भी वेरिएबल। तो अब वाइल, वाइल और फॉर में क्या डिफरेंस है? फॉर में हमें एक स्टेटमेंट देनी होती है कि कहाँ तक चले, फॉर में हमें एक एंड देना होता है कहाँ तक चले। वाइल में हमें कोई कंडीशन, हम खुद कंडीशन ऊपर डिफाइन करते हैं कि कहाँ तक चलेगा। हम यहाँ पे चाहे तो वाइल को इनफाइनाइटली भी चला सकते हैं, बट इनफाइनाइटली चलाने में हमारा सिस्टम क्रैश हो जाएगा, चलता रहेगा चलता रहेगा, बंद ही नहीं होगा, फिर हमें कर्नल रीस्टार्ट करना पड़ेगा। तो जैसे हम यहाँ पे लेते हैं, हम एक वेरिएबल लेते हैं, ए ले लेते हैं, ए की वैल्यू हम ले लेते हैं 50। अब हम क्या करेंगे, वाइल ए, ए की वैल्यू हम अभी 4 ले लेते हैं, कम लेते हैं। अब हम चलाते हैं कि ए जब तक 40 से कम है तब तक चलता रहे लूप। तो वाइल के आगे हमेशा हम कंडीशन डिफाइन करते हैं, जैसे इफ में कंडीशन डिफाइन करते थे, ऐसे ही हम वाइल में डिफाइन करते हैं। तो वाइल में हम कंडीशन वो डालते हैं कि तब तक तेरे को लूप के अंदर जाते रहना है। तो वाइल के बाद भी हमेशा indentation यूज होती है। अब indentation हमेशा याद रखनी है कि जहां पे भी कॉलन आएगा उसके अगले स्टेप में indentation आएगी ही। तो फॉर में आई, इफ में आई, एल्स में आई, अब आती है वाइल में। अब हमने यहाँ पे करा कि जब तक ए की वैल्यू 40 से कम है, लूप को हमने बोल दिया कि तेरे को इसके अंदर जाना ही जाना है। तो हमने जाके अंदर काम क्या करवा रहे हैं, हम जैसे प्रिंट करवाते हैं ए, हम इसको कह रहे हैं ए प्रिंट कर, और ए की वैल्यू हम बढ़ाते रहेंगे, 4 से एक एक्स्ट्रा कर देंगे। तो हम यहाँ पे a plus four equal to A. अब इसको यहाँ पे ये लिखने का तरीका भी होता है, a plus equal to four. अब हम इसको प्रिंट कराएंगे तो ये हमारा हो गया। अब हमारी पहली वैल्यू थी ए की 4, तो उसने ए पहले प्रिंट कर दिया 4। अब 4 के बाद उसने उसमें फिर 4 प्लस कर दिया तो 8 हो गया। अब यहाँ पे 36 हो गई। अब 36 के बाद वो जैसी दोबारा इस लूप में आया तो उसे देखा कि वैल्यू तो 40 हो जाएगी मेरी। अब 36 के बाद जैसे यहाँ पे 36 प्रिंट हुआ, अब यहाँ पे उसकी वैल्यू 40 हो जाएगी क्योंकि 36 में दोबारा से 4 प्लस होगा, फिर दोबारा से ये ऊपर आएगा उसके, तो ए की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगी 40, और 40 तो फिर छोटा नहीं है उससे, 40 तो बराबर है, तो वो इस लूप में नहीं आएगा, तो दोबारा वो यहाँ पे ब्रेक हो जाएगा। तो इस तरीके से वाइल की काफी कंडीशन हमारी यूज होती है वाइल। अब यहाँ पे हम ट्रू भी लगा सकते हैं, वाइल अगर हम ट्रू लगा देंगे तो ये हमारा हमेशा चलता रहेगा। अगर अब मैं इस लूप को चलाऊंगा तो ये चलता रहेगा और ये बंद ही नहीं होगा।
हमेशा टी कैपिटल आएगा। अब ये चलता रहेगा, ये फोर की काउंटिंग चलती रहेगी, रुकेगी नहीं, उसमें फोर प्लस होता रहेगा, क्योंकि हमने ये यहाँ पे ट्रू दिया, मतलब कंडीशन हमेशा चलती रहे। या तो हमें अब यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा एक loop, if a greater than this value, कोई भी रैंडम वैल्यू, बहुत बड़ी वैल्यू हमने दे देंगे और उसके आगे लगा देंगे ब्रेक। ब्रेक और हमारा कंटिन्यू भी आता है इसमें, अगली वीडियो में करेंगे। ब्रेक और कंटिन्यू हमारे लूप कंट्रोल होते हैं, लूप उससे कंट्रोल कर सकते हैं। अब ये देखिए कंटिन्यूअस चलता रहेगा और काउंटिंग तो इन्फिनाइट होती है, जाता रहेगा, ये कभी रुकेगा नहीं। तो इसको अब रोकने के लिए हमें स्टॉप कर्नल करना पड़ेगा। तो प्रोग्राम में ऐसे कोडिंग से बचें कि जहाँ पे आपका लूप बंद ही नहीं हुआ, तो काफी सिस्टम क्रैश हो सकता है, वो कंटिन्यूअस चलता रहेगा। और उसके अगला, अगर हम यहाँ पे हमारी दस स्टेटमेंट और होती तो इसी में चलता रहता, अगले में वो जाएगा ही नहीं। तो इसीलिए हमेशा वाइल चलाते हुए याद रखें कि यहाँ पे कंडीशन ऐसी ना दे दे कोई कि जो हमेशा ट्रू होगी। अब कुछ लोग जैसे वाइल की जगह ट्रू की जगह यहाँ पे हम वन इक्वल टू वन भी कर सकते हैं, काफी जगह आपको ऐसे देखने को मिलेगा वाइल वन इक्वल टू वन। तो इसमें क्या होता है कि ये भी कंडीशन चलती रहेगी, कभी रुकेगा नहीं। One equal to equal to one, क्योंकि कंडीशनल है तो डबल इक्वल आएंगे। उसमें फिर क्या होता है कि हम यहाँ पे बीच में कंडीशन हम दे देते हैं कि ब्रेक हो जाए, तो हम इसको स्टॉप कर देंगे। So that's all in this video. Video description में पांच क्वेश्चन डालूंगा, उन्हें ट्राई करो, उनके आंसर कमेंट बॉक्स में डालो। सजेशन, क्वेश्चन, डाउट कुछ भी हो कमेंट बॉक्स में डालो। सो गाइस लाइक सब्सक्राइब कर दो चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो। So stay tuned and see you all in the next video. Till then good bye.